इस वक्त अभी मौझूद हैं प्रदेश के सबसे बड़े अस्पताल PMCH में और बताते चले की पुड़े बिहार में वाइरल फीवर ने दस्तक दे रखी है और प्रदेश में बीते कुछ दिनों में कई बच्चों की बिमारी से जान गई है और PMCH में बात करें तो सिसीव कोई भी एस्पताल के डॉक्टर इस मसले पर कुछ भी बोलने से साफ इंकार करते रहे और जब इस मसले पर हम अधिक्षक के पास पहुचे तो अधिक्षक भी मीडिया से मुलाकात करने का समय नहीं दे रहे हम अधिक्षक कड्याले के बाहर है आप तस्वीरों में साफ दे करना हुए है उनकी क्या कुछ समस्या है अधिता भुखार था अच्छंग हाफता था अधिक्षक कर दो आप जालम लिया तो तिन महीना ठीक था तो इतका अधिन में अगाद हुआ था है यह इस प्यमेसी पहाई दो नौव दिन रखे था ठीक हुआ देले गए बहुत अध सब्सक्राइब कर दो कि इसका विरेंट पर चर गिया उक्राबाद इसका मजापर पूर करका कि यहां यहां में पंदरा रोज माफिद रहा है 15 दिन को बाद गिया एक कुमा में है अभी नाग्रा साब को कहना में जे बले कुमा से जल्दी भी निकाव सकता है और देरी भी ह होगा हुआ कि बोखार लगा था अब वोखार लगा कि लरपार होगा है यह यह एक महिना अदर रोज हो गिया यहां PMC में आपका 12 दीन रहा है हूं बारा दिन को बाद मिले गिया है तो आज दोस रोज होआ है दोस रोज के बाद फिर बुलाए थे तो अब यूँ जाएंगे जाच कराने इनमिट करेंगे नहीं अभी जाच करके भेजेंगे साइद इसे देख ले रहा है नाम राम अलक साहवा बच्छा का नाम है राजकुब इसके अलावा वाइरल के कारण इस्थिती इतनी गंभीर हो जारी है कि उन्हें अस्पताल लाना पर रहा है प्रतिदिन एकसो सतर से दो सो के करीब ओपीडी में वाइरल बीमारी की सिकायत को लेकर बच्चे पहुंच रहे हैं और उनमें से 30 से 35 की संख्या में बच्चों को प्रतिदिन वाड में एडमिट करना पर रहा है इती विभाद के लिपटना से क्रिस नंदन